omshanti. आप सबको स्वागत है। अब हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं चौदह दिसंबर की श्रीवरदान की। परमपिता परमात्मा को दिलाराम भी कहते हैं, दिल को आराम देने वाले परमपिता परमात्मा। उनकी याद में और परमधाम की याद में रहें, अपने आप को आत्मा समझ करके तो दिल को आराम आता है। लेकिन दुनियावी बातों को सोचेंगे तो दिल वितरण होता है, बल्कि दिल में दिल शिकस्त होते हैं, हम प्रॉब्लम्स ही दिखाई देती हैं, दिल में दुख होता है। दिल मतलब जो कि फिजिकल दिल नहीं, वहाँ तो महसूसता होती है, लेकिन आत्मा के संकल्प के कारण आत्मा को ही दुख होता है। बुद्धि ही दिल है, आत्मा के अंदर ही दिल है। परमात्मा कहते हैं दिलाराम बाप की याद द्वारा तीनों कालों को अच्छा बनाने वाले इच्छा मुक्त भवा। दुनियावी इच्छा रहेंगी तो तीनों काल परेशानी के होंगे, लेकिन अगर परमात्मा की याद में रहेंगे तो तीनों काल अच्छे हो जाएंगे। जिन बच्चों की दिल में एक दिलाराम बाप की याद है, एक दिलाराम बाप की याद है, चीज़ों की, वस्तुओं की, साथियों की, संबंधियों की, फ्यूचर के प्लान्स की नहीं, वह सदा वाह वाह के गीत गाते रहते हैं। उनके मन में स्वप्न में भी हाय शब्द नहीं निकल सकता। हाय क्या करें, हाय ये क्या हो गया, नहीं निकल सकता, क्योंकि जो हुआ वह भी वह, जो हो रहा है वह भी वह। कुछ राज छुपे हैं इसके अंदर, जो हो रहा है इसके अंदर बहुत गहरे हैं, जो कि हमें अभी लगता है नुकसान, लेकिन आगे जाके फ़ायदा दिखता है। और जो होना है वह भी वह, तीनों ही काल वाह वाह हैं, अर्थात अच्छे ते अच्छा है। तीनों काल, तीनों ही काल वाह वाह है, अर्थात अच्छे ते अच्छा है। जहाँ सब अच्छा है वहाँ कोई इच्छा उत्पन्न नहीं हो सकती। हम कब अपने जीवन को सुधारने की कोशिश करते हैं? जब हम सोचते हैं कि कुछ अच्छा नहीं है, उससे जीवन मेरा बुरा है, मेरा साथी आगे बढ़ गया या मेरे संबंधी आगे बढ़ गए, मैं वहीं का वहीं हूँ, संतुष्ट नहीं होते, अच्छा नहीं लगता, तो हम क्या करते हैं, इच्छाएं बढ़ानी शुरू करते हैं। ये अगर हो जाए तो अच्छा हो जाएगा, ये मेरे मिल जाए अच्छा हो जाएगा, ये अगर प्रोग्रेस मिल जाए तो अच्छा हो जाएगा। तो परमात्मा कहते हैं जहाँ सब अच्छा है वहाँ कोई इच्छा उत्पन्न नहीं हो सकती, लौकिक फिजिकल इच्छाएं, क्योंकि अच्छा तब कहेंगे जब सब प्राप्तियां हैं, सुख, शांति, प्रेम, आनंद, खुशी, ये सब कुछ परमात्मा से मिल रहा है। सुख दुनियावी सुख नहीं, शांति दुनियावी शांति नहीं, खुशी दुनियावी खुशी नहीं, परमात्मा सब कुछ मिल रहा है। प्राप्ति संपन्न बनना ही इच्छा मुक्त बनना है। प्राप्ति संपन्न बनना ही इच्छा मुक्त बनना है। परमात्मा से प्राप्तियां हो रही हैं तो लौकिक इच्छाएं नहीं होंगी, उससे हम मुक्त बन जाएंगे। और यही सच्ची मुक्ति है। शरीर छोड़ के ऊपर चले जाना ये फाइनल मुक्ति की मुक्ति नहीं है। परमात्मा कहते हैं तुम इस धरती पर रहते ही इच्छाओं से मुक्त हो जाओ, साधारण जीवन व्यतीत करो और विकारों से मुक्त हो जाओ, वही सच्ची मुक्ति है। जीते जी मुक्त होना, जिसको कहते हैं जीते जी मरना। इसको समझने के लिए आप brahmakumaris सेंटर में जाएं या मुरलियाँ अगर आप पढ़ते हैं तो हर दिन मुरलियों को समझें गहराई से। omshanti इसके साथ।